हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ जो कि आपका aiims bsc nursing से रिलेटेड है। तो aiims bsc nursing के जो सेकंड राउंड की काउंसलिंग आप लोगों ने की थी तो उसका जो है फाइनल रिजल्ट आ चुका है, उसका जो अलॉटमेंट का जो रिजल्ट है वो आ चुका है। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आप जाओगे aiims bsc nursing की तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट वाला जो सेक्शन आ रहा है इसमें आप देख सकते हो आ रहा है result of second round of online seat allocation of BSc honours nursing course 2021। इस पर जब आप क्लिक करोगे तो एक पीडीएफ डाउनलोड होगी, ठीक है। तो इस पीडीएफ में जिसके भी रोल नंबर्स हैं उनको जो है, अ, उनके आगे लिखा होगा कि उनको जो है कौन सा इंस्टीट्यूट अलॉट किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, ऊपर लिखा भी है कि 16 फरवरी से स-, 17 फरवरी तक जो अपने चॉइसेस फिल करी थी उसके बेसिस पे यहाँ पर दिया गया है। तो आप देख सकते हो जो एम्स न्यू दिल्ली है वो 111 ओवरऑल रैंक तक अभी मिला है, ठीक है। और नीचे जब हम स्क्रॉल करते ज-, जाते हैं तो देख लेते हैं कहाँ तक किसको कॉलेज मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पूरी लिस्ट दी होगी कि कौन सी कैटेगरी में जो है कितनों को कहाँ तक कॉलेज मिला है। ओके, तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हो आप यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि aiims bsc nursing 2021 unreserved category को जो है, अ, क्या बोलते हैं 764 रैंक तक जो है कॉलेजेस अलॉट किए गए हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को 1652 तक मिला है, ओबीसी को 1208 रैंक तक, एससी को जो है, अ, 2208 रैंक तक मिला है और एसटी कैटेगरी में जो है 4442 रैंक तक कॉलेज मिला है, ठीक है। और पीडब्ल्यूबीडी में भी आप देख सकते हो कि अनरिजर्व्ड ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी को, मतलब अनरिजर्व्ड ओबीसी को ही मिला है सिर्फ, और ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी को नहीं मिला है, ठीक है। तो जैसे मैं आपको 764 रैंक दिखा देता हूँ यहाँ पर, तो 764 रैंक पे देख लेते हैं अनरिजर्व को कहाँ पर, अ, कौन सा एम्स मिला है, ठीक है। तो 764 यहीं कहीं होगी, ये है यहाँ पर, ठीक है। तो 764 में आप देख सकते हो एम्स देवघर मिला है अनरिजर्व कैटेगरी में लास्ट, ओके, ठीक है। तो अनरिजर्व कैटेगरी की बात ये हो गई। और उसके बाद हम बात करें, अ, ईडब्ल्यूएस में, तो ईडब्ल्यूएस में 1652 रैंक तक मिला है, तो उसको भी एक बार चेक कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर कहीं होगा 1652, ये आप देख सकते हो ईडब्ल्यूएस 1652 ये है, एम्स देवघर मिला है, ठीक है। तो लास्ट की जितनी भी मो-, रैंक है उनको मोस्टली जो है एम्स देवघर मिला है, क्योंकि एम्स देवघर जो है, अ, बहुत सारे बच्चों ने अपनी लास्ट प्रेफरेंस रखा था, ठीक है। तो इसके बारे में और जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी तो प्लीज को लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। तो okay, so thank you and have a nice day.